मुझे 715 नमबर मिल जाएंगे ये सब स्काम है जो मेरे साथ किया जा रहा है नहीं चाहिए मुझे मेटिकल की सीट मेरा तो नीट पर से विश्वास उड़ चुका है और दुबारा मैं नीट में कभी कतम नहीं रखूंगी डॉक्टर्स मुबारक को जो बाहर निकलेंगे कलको उन्हीं की किटनी बेचे इंसाइंस की स्टूडन्ट वो पढ़ना चाहती हो और आगे बढ़ना चाहती हो पेरी वजबनी डिमांड थी कि मेरी वैमार शीट को चेक करें बोलो बागे मुझे कुछ नहीं पता ये गुसा ये आसू उस खुनहार बेटी के हैं जिसकी मीट 2024 की मार्क शीट में धांदली हुई मामला लखनव का है जो आपको हैरान करतेगा कहानी आयूशी पठेल की है पूरी खबर हम आपको क्रम से समझाते हैं सबसे पहले आयूशी का रिजल्ट जेनरेट नहीं हुआ फिर एंटे ने एक मेल किया और कहा कि OMR शीट डामेज होने की वज़े से रिजल्ट जेनरेट नहीं हो पाया आयूशी के मामा लखनव हाई कोट में वकील हैं दूसरी बार उन्होंने एंटे को मेल किया कि फटी हुई OMR शीट का ही रिजल्ट जेनरेट किया जाए 24 घंटे के बाद रिजल्ट आया तो 720 में से 715 मार्ट बने आयूशी पटेल ने इस पर एक विडियो बनाया जो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया इस पर प्रियंका गांधी ने भी प्रतिक्रिया दी और जाच की मांग की कहानी यही खत्म नहीं होती विडियो वाइरल होने पर एंटे ने उनसे कहा कि उनका एप्लिकेशन नमबर 240411840741 नहीं है ये नमबर गलत है इसमें 840 की जगा 340 है जब आयूशी ने एप्लिकेश नमबर में 340 डाला तो रिजल्ट आयूशी का ही खुला लेकिन उसमें मार्क्स करीब 300 के उपर थे ये देखकर आयूशी का दिमाग चक्रा गया उनका दावा है कि जब हर जगा एप्लिकेशन नमबर में 840 था तो अचानक 340 से रिजल्ट जेनरेट कैसे किया गया एंटे औ और नीट पर उनका गुसा फूटना लाजमी है उन्होंने क्या क्या कहा सुनिए मैं मेरा तो नीट पर से विश्वास हुट चुका है आज के बाद कल मेरा हाई कोट में लिसनेंगे मैं पॉजिटिव रिस्पॉंस एक्सपेक करती हूँ दुबारा मैं नीट में कभी कदम न लिए मैं बहुत सिंपल बैक्राउंड चाहिए साइन्स की स्टूडेंट वो पढ़ना चाहती हूँ और आगे बढ़ना चाहती हूँ मेरे से कोई रिलेशन नहीं है मेरी वज़तनी डिमांड थी कि मेरी वाइमार्श शीट को चेक करें वोलो बागे मुझे कुछ नहीं पता वाइरल विडियो पर कई लोगों ने आयूशी पर सवाल खड़े की लोगों का कहना है कि आयूशी ने रिजल्ट के साथ फेर फेर किया है इस पर भी आयूशी ने कमेंट किया सुनिये अगर मैं फेक हूँ तो जो मेरे बनाया होता है कि अगर मैं बनाया होता मुझे कैसे पता चलता कि अगर मैं फ्री को ऐड़ी तो मैं सुचित्रा थात जो भी लडगी उसके उसका एमार रोल नंबर ले लूँगी और उसके बास मुझे 715 नंबर मिल जाएंगे इसके बाद तो मुझे नहीं पता मेरा एक छोटा स्टेप जो मैंने खुद के लिया था वो इतना बड़ा वो बन जाएगा इशू बन जाएगा उसको पॉलिटिकल बेसेज पे लोग चलाएंगे मेरी उन्से कोई लड़ाई नहीं है मेरी बस इतनी थी कि जो मेरा OMR है उसको चेक कर दें वो नहीं निकल रहा है तो चार लोग कमेंट करोगे स्काम है, स्काम है, मैंने तुम्हारा ना कुछ खाया है, मेरे पापा, मेरे मम्मी, मेरे साथ है, तो जितने भी लोग मेरे पर कमेंट कर रहे हैं, कि मैंने जो स्काम किया है, ना तुम्हारा कुछ खाती हूँ, ना तुम्हारे नीट से कोई रिलेशन है, आप अपना पड़े, अपना ध्यान दे, मुझे आपका किसी का सपोर्ट नहीं चाहिए, मैं अपने लेवल पर हाई कोट में लडूँगी और मेरा फैसला हो जाएगा, मुझे आपसे कोई सपोर्ट नहीं चाहिए बता दे, इससे पहले आयूशी तीन अटेम्ट दे चुकी है, ये उनका चौथा अटेम्ट था, प्रूफ के तौर पर उन्होंने पिछले साल दिया, एफसेट का रिजल्ट भी लोकल एटीन को दिखाया कबसे पहले जब मैंने 12 के साथ दिया, तो मेरे 535 थे, फिर 570 थे, फिर 595 थे, और अब मेरा 715 स्कोर बन रहा था इसके साथ ही मैंने पिछले साल, एफसेट, All India Forensic Science में जो पेपर दिया था, वो All India Forensic Science में एडमिशन लेने के तो से मेरी All India Rank 3 थी जिसका में पास प्रूफ है, कि में पास All India Rank 3 थी, मैंने COVID में काम किया, मेरे पास Immune Boosters के Certificates हैं, लाइक इतना पढ़ा लिखा बच्चा जूट क्यों बोलेगा और अपने बड़े लेवल पर जाकर क्या अपनी ही बरबादी क्यों करवाएगा आयूशी पटेल की मा से भी लोकल एटीन ने बातचीत की, बेटी की मेहनत में कामियाबी के बज़ाए आखों में आसू दिये तो मा से भी बेटी का दुख देखा नहीं गया, मा ने यूपी सरकार से क्या कहा, सुनिए हम बस यही चाहते कि हमारी बेटी को नयाय मिले और किसी का भी इस तरह से नयाय से विश्वास ना उठे और हम चाहते अपने माननी मुख मंतरी, उनसे भी हमनी वेदन करते हैं कि वो सामने आहें, मैं हाँ जोड के उनसे नहीं वेदन करती हूँ, कि मेरी बेटी को, अपनी लखनव की बेटी को, इसके नयाय दिलाएं, वरना नयाय मर जाएगा, इस तरह से कोई भी आगे नहीं आ पाएगा, इसके हम बड़े लोग करते हैं, हम छोटे लोग इसके हम नहीं कर पाएगे, बस मेरी बात पहुचाई जाएगा।